Hello दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल AJIT Kr पर। आज के इस वीडियो में हम लोग LCM बनाना सीखेंगे, तो वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा। और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो हमें आठ, बारह और बीस का LCM निकालना है, तो चलिए इसका LCM निकालते हैं। तो अब हमें देखना है कि इसमें ऐसी छोटी से छोटी संख्या कौन सी है जो इन संख्याओं को काटती हो, यानी कि ऐसी छोटी से छोटी संख्या कौन है जिससे कि इन संख्याओं में भाग लग सके, नहीं तो कम से कम दो संख्याओं में भी भाग लगता हो। तो ऐसी सबसे छोटी संख्या एक है, लेकिन हम इसमें एक से भाग नहीं लगाएंगे। अगर हम इसमें एक से भाग लगाएंगे तो ये फिर से आठ, बारह, बीस आते रहेगा, लेकिन कटेगा नहीं। तो इसलिए हम एक से इसमें भाग नहीं लगाते हैं। तो इसके बाद सबसे छोटी संख्या दो है, तो देखिए क्या दो से ये संख्या कट रहा है, तो हाँ ये संख्या दो से कट रहा है, तो इसमें हम दो से भाग कर देंगे। दो का पहाड़ा हम चार बार पढ़ेंगे तो दो चक आठ, दो छक बारह और दो दहाई के दस, आठ बारह बीस, इसमें दो से भाग करने पर चार छः दस आ गया है। अब देखिए ऐसी कौन सी संख्या है जो चार छः दस को काटती है, सबसे छोटी संख्या। तो इसमें सबसे छोटी संख्या दो है जो कि इन संख्याओं को काटती है। तो हम फिर से दो से इसमें भाग कर देंगे। दो दूना चार, दो तिया छः, दो पंचे दस। अब देखिए ऐसी कौन सी संख्या जो इन सभी संख्याओं को काटती हो या कम से कम दो संख्या को भी काटती हो, तभी इसमें हम आगे करेंगे, नहीं तो हम इसको गुना करके यहीं पर लिख लेंगे और गुना करने के बाद जितना आएगा वो हमारा LCM हो जाएगा। तो ऐसी कोई भी संख्या नहीं है जो कि इन संख्याओं को काटती हो या कम से कम दो संख्या को भी काटती हो। तो हम इसको यहीं पर गुना करके लिख लेंगे इन संख्याओं को, इसको, इसको, ये सब। तो दो गुना दो गुना दो गुना तीन गुने पाँच, तो इसको गुना कर लीजिए। दो दूना चार, चार दूना आठ, आठ त्रिक चौबीस और चौबीस पंचे हो जाएगा एक सौ बीस। तो एक सौ बीस ये हमारा LCM हो गया। तो चलिए एक और क्वेश्चन इसी टाइप का सॉल्व करते हैं जिससे कि आपको और अच्छा से समझ में आ जाए। सेकेंड क्वेश्चन, अठारह, बारह और तीस का LCM ज्ञात करें। तो चलिए इसका LCM ज्ञात करते हैं। इससे पहले इसको लिख लेते हैं सही से। तो देखिए ऐसी छोटी से छोटी संख्या कौन है जो इन सभी संख्याओं को काटता है। तो ऐसी सबसे छोटी संख्या दो है जिससे कि ये सभी संख्या कटता है। तो चलिए इसमें दो से करते हैं भाग।
तो इसमें दो से भाग करेंगे तो दो नमा अठारह हो जाएगा, दो छक बारह हो जाएगा और ये पंद्रह दुना तीस हो जाएगा। नौ दुना अठारह, छः दुना बारह और पंद्रह दुना तीस। तो अठारह, बारह, तीस, इसमें दो से भाग करने के बाद नौ, छः और पंद्रह आ गया है। तो अब देखिए ऐसी छोटी से छोटी संख्या कौन है जो नौ, छः और पंद्रह इन सभी संख्याओं को काटता है। तो ऐसी सबसे छोटी संख्या तीन है जो कि इन सभी संख्याओं को काटता है। तो चलिए हम इसमें तीन से भाग लगाते हैं। तो तीन से भाग लगाएंगे तो तीन तिया नौ, तीन दुना छः और ये तीन पचे पंद्रह हो जाएगा। अब देखिए ऐसी छोटी से छोटी संख्या कौन है जो इन सभी संख्याओं को काटता है या कम से कम दो संख्या काटता हो तभी हम इसमें आगे करेंगे, नहीं तो हम इसको यहीं पर गुना करके लिख लेंगे। तो ऐसी कोई भी संख्या नहीं है जो कि इन सभी संख्याओं को काटता है, तो हम इसको यहीं पर गुना करके लिख लेंगे। तो इसका LCM हो जाएगा, इसको गुना कर लेंगे जो बाहर में बचा है, दो गुना तीन गुना तीन गुना दो गुना पाँच। इन सभी संख्याओं को गुना कर लीजिए। तो इसका गुना करने के बाद आ जाएगा दो तिया छः, छः त्रिक अठारह, अठारह दूना छत्तीस और छत्तीस पंचे छत्तीस पंचे हो जाएगा एक सौ अस्सी। तो एक सौ अस्सी ये हमारा LCM हो गया। ये रहा आज का लास्ट क्वेश्चन। ये क्वेश्चन आपके लिए है, इसका आंसर आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। और यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को ज़रूर लाइक करें और शेयर भी करें। और यदि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको आगे भी इसी तरह की वीडियोस मिलती रहेगी।